अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? तो welcome back to my channel. और आज ही हम बनाने वाले हैं मज़ेदार सी, यमी सी, चटपटी सी चिकन सॉफ्ट बन, जिसके लिए आपको chicken का पूरा फ्लेवर चाहिए। यहाँ पे मैं जस्ट मैंने chicken को बॉईल कर लिया था, उसमें नमक और काली मिर्च ऑप्शनल है, आप डालना चाहें डालें, और थोड़ा सा ऑयल डाल के जो सिंपल इसको बॉईल कर लेना है। अच्छा जी, नेक्स्ट प्रोसेस इसकी फिलिंग का है। तो आप एक पैन ले लें, उसमें six to eight tablespoon आप लोगों ने ऑयल लेना है एंड then आपने हाफ़ के जी इसमें प्याज ले लेनी है और उसको सिंपल रफली सा चॉप कर लेना है, वो इसमें शामिल कर देना है। अच्छा जी, हम यहाँ कहना चाहूँगी मैं आपको कि हमें प्याज को लाइट सा ब्राउन करना है, बहुत लाइट लाइक पिंकिश सा ब्राउन करना है। एंड then जब ये सौटे हो जाएगा, ये यहाँ पे मैंने chicken को श्रेड कर लिया, आपने भी इसी तरीके से करना है। और अगर आप नमक, काली मिर्च और ऑयल डाल के इसको थोड़ा सा पानी में बॉईल करके पकाएंगे तो उससे थोड़ा सा फ्लेवर इसका और इन्हेंस हो जाएगा। अच्छा जी, यहाँ पे ये पूरा फ्लेट है मेरे पास, तो इसको हमने हंड्रेड परसेंट ही बॉयल करना है, कोई भी इसमें कसर नहीं रहनी चाहिए। अब जी यहाँ पे मैंने कैबेज डाल दी, यानी कि बंद गोभी, ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, मेरे पास थोड़ी थी तो जी मैंने थोड़ी ही डाली है। अब हम इसको सिंपल इसको स्टर करेंगे, अच्छे से इसको सौते करेंगे एंड then हम इसमें सब chicken ऐड करेंगे अपनी और स्पाइसेस ऐड करेंगे। अच्छा जी, अब इसको अच्छा सा लुक देने के लिए हमने इसमें जर्दे का कलर डालना है और डार्क सोया सॉस थोड़ा सा ज़्यादा डालना है, क्योंकि chicken हमारी वाइट है, वो टेंडर है, जूसी है, लेकिन लुक वाइज वो बिल्कुल वाइट है। तो हमने इसमें ये दो इंग्रेडिएंट्स डालने हैं जिसकी वजह से इसका फ्लेवर, इसका टेक्सचर और इसका कलर डबल हो जाएगा, इन्हेंस हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह से। और जी ये देखें कितना अब लग रहा है, आपको ये लग रहा है कि इसमें बहुत सारे स्पाइसेस पड़े हैं, उसकी वजह से इसका कलर ऐसा है। तो जी ऐसा बिल्कुल नहीं। और जी ये झटपट क्विक रेसिपी है। अब आपने इसमें हाफ कप मेयोनीज डालना है। मैं जैसे यहाँ रफली कह रही थी। अच्छा जी, यहाँ पे मैं कहना चाहूँगी जो मैंने bread इस्तेमाल करी है वो होममेड bread है और उसकी रेसिपी मैं दे चुकी हूँ आप लोगों को PIZZA BREAD में, जो कि मैंने पिज़्ज़ा बनाया था, वही सिंपल रेसिपी से मैंने यहाँ पे bread बनाया है। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने केचप डाल दिया है सिक्स टेबल स्पून और आपने अब इसमें कर्ड डालना है तकरीबन हाफ कप। और जी वो चिली पेस्ट था, चिली सॉस था, जिसको मैंने सॉरी फॉर this कि मैंने उसको केचप कह दिया, तो वो चिली पेस्ट है। अगर आप इसमें केचप भी डालना चाहते हैं लेकिन उससे थोड़ा सा सॉर फ्लेवर हो जाएगा, अगर आपको पसंद है तो आप डालिएगा, ज़रूर डालिएगा। अच्छा जी, स्पाइसेस में इसमें बहुत ही कोई सिंपल और झटपट वाले स्पाइसेस जाएंगे। नमक आप इसमें अपने हिसाब से लीजिएगा। मैंने क्योंकि इसकी यखनी में नमक अच्छा खासा डाला था तो मुझे अब ज़रूरत नहीं थी। फ्लेम में आप नमक डाल सकते हैं और अच्छा खासा डालेंगे तो और ज़्यादा फ्लेवर उससे इन्हेंस हो जाएगा। अब जी सिंपल आपने इसमें जो है वो कुटी हुई मिर्च डालनी है वन टेबल स्पून।
और जी आपने इसमें two to three tablespoon sriracha sauce डालना। ये नॉर्मली आम मार्केट में मिल जाएगा, अगर अवेलेबल नहीं हो तो आप इसकी जगह चिली सॉस को थोड़ा सा और बढ़ा लिएगा। तो ये झटपट वाला है। अच्छा जी, अब इसको सिंपल हमने स्टर करना है और एंड में इसमें बहुत सारा हरा धनिया जाएगा और बहुत सारी हरी मिर्चें जाएंगी जो कि मैं काट के भी इसमें डालूंगी। अच्छा जी, तो यहाँ पे हमारा ये तैयार हो चुका है और एंड में इसमें मैंने डाला है चिली पाउडर हाफ टी स्पून। तो जी ये मज़ेदार सा झटपट सा चटपटा सा तैयार हो चुका है। अच्छा जी, मैंने पैन को दोबारा वॉश कर लिया था। अब आपके पास अगर माइक्रोवेव नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है परेशान होने की, कोई झंझट पालने की ज़रूरत नहीं है कि ये बन नहीं सकता, ये इसमें भी बन सकता है। आप कोई भी पतीला ले लें, मेरे पास नॉन स्टिक है। आप सिंपल इसमें एक लोहे का स्टैंड रखें। बहुत ही ज़्यादा सलीस उर्दू बोली जा रही है इस वक्त। तो जी स्टील का स्टैंड रख लें उस पर आप, और आप पिज़्ज़ा ट्रे रख लें। इसमें आपने सिंपल ऑयल डालना है। अगर आप इससे भी सेटिस्फाई नहीं हो रहे हैं तो आप उस पैन के अंदर जो आपका स्टील की जो लिड है उसके ऊपर आपने केक की नीचे वाली लिड रख के इसके ऊपर आपने पिज़्ज़ा की ट्रे रख लेनी है। अच्छा जी, सिंपल अब आप इसमें ऑयल डालेंगे। इसको ऑयल को हमने ग्रीस कर लेना है। उसके बाद हमने इसका बटर पेपर लेना है और बटर पेपर इस पर चिपका देना है अच्छे तरीके से कि वो निकल ही ना सके। और इस बटर पेपर को चिपकाने के बाद इस बटर पेपर पे आपने ऑयल डालना है और जल्दी जल्दी से फिर आप अपनी बंस बनाना है। अच्छा जी, सिंपल आपने अब एक अंडा ले लेना है, उसमें हाफ कप दूध डाल के इसको फेंट लेना है। और यहाँ पे मेरा पैन जो था वो प्री हीटेड हो रहा था और ये गोल गपूटा मेरा बन जो है ये यहाँ पे आ चुका है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो ये एग्जैक्टली वही रेसिपी है जिसका लिंक मैं यहाँ पे आपको दे देती हूँ। पिज़्ज़ा रेसिपी जिसमें पिज़्ज़ा डो बना था, सिंपल वही डो यहाँ पे भी यूज़ हुआ है। अगर आपने इससे ज़्यादा बनाना है तो अब आप इसकी सिंपल क्वांटिटी को डबल कर सकते हैं। और जी यहाँ पे मेरे पास यहाँ मैरिनेशन आ गया जिसको मैंने शिफ्ट कर दिया था इस बाउल में। अब आपने देखा कितना स्पंजी है, स्टिकी बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे आप टाइटीज़ का का बटर पेपर आपने यूज़ करना है, बहुत ही सस्ता है, बहुत ही रीज़नेबल है। अच्छा जी, सिंपल अब इसको आपने इतना बड़ा सा एक बॉल ले लेना है, मीडियम साइज़ का बॉल हो, ना ज़्यादा बड़ा हो ना ज़्यादा छोटा हो। अगर आपने ज़्यादा बड़ा कर दिया, क्योंकि इसमें हमने खमीर डाला है यानी कि हीस्ट डाली है, तो वो फूलेगा तो वो बहुत ही ज़्यादा मोटा लगेगा, तो इस तरीके का हमने नहीं चाहिए। आप सिंपल हम इसको रोटी की तरह बेलेंगे, उसमें अपना chicken का स्टफ़ डालेंगे एंड then उसको रोल कर देंगे।
अच्छा जी, यहाँ पे मेरा पैन जो था वो 10 मिनट से मीडियम फ्लेम पे हीटेड हो रहा था। अब उसके बाद आपने इसमें डालना है, जैसा कि मैंने किया, दूध और अंडे का जो मिक्सचर था वो इस पर डाल के थोड़ी सी आपने इसमें कलौंजी डाल के और इसको पकाना है मीडियम टू लो फ्लेम पे 10 मिनट तक। जब ये पक जाएगा तो आपने इसको टर्न कर देना है, क्योंकि ज़ाहिर है ऊपर वाली साइड सिकी हुई नहीं होती, क्योंकि हम चूल्हे पे बना रहे हैं। अगर हम अवन में बनाते तो वो सिक जाती। तो आपने इसको पलट लेना है, बहुत ही आसानी से ये पलट जाता है। और जी ये देखिए मज़ेदार से हमारे चटपटे से chicken buns तैयार हो गए हैं। बाहर के खाने से अच्छा है इंसान घर में खा ले, हाइजीन का भी प्रॉब्लम नहीं होगा और क्योंकि आपने अपने हाथों से बनाया होगा तो फैमिली वालों को ये होगा कि भाई घर की बनी हुई चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह से परफेक्ट ही होती है। तो जी अब आप भी जल्दी जल्दी जाएं, इसे बनाएं, इसे ट्राई करें और मुझे फीडबैक दें अपना और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरीके से मैंने ये सबरीना के लिए जो मेरी बेबी है उसके लिए चॉकलेट बंस बनाए थे सिंपल। अब आपने डो लेना है, उसके अंदर आपने कैडबरी डाल देनी है, न्यूटेला डाल देनी है एंड then आप उसको बंस की शेप में बना के ऊपर से तिल डाल दें। तो जी इसी के साथ चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।